नमस्कार सभी को। आज हम कक्षा आठ की हिंदी की पाठ्य पुस्तक वसंत भाग तीन से पाठ चार Diwaano ki Hasti पाठ का अध्ययन करेंगे। प्रस्तुत कविता कवि भगवती चरण वर्मा द्वारा रचित Diwaano ki Hasti। इस कविता में कवि ने प्रेम और स्नेह भरे हृदय से संसार में अपने ढंग से जीवन जीने की सीख देते हुए सबके साथ प्रेम पूर्वक रहने की प्रेरणा दी है और कवि ने अपने आप को मस्त मौला और फक्कड़ स्वभाव का बताते हुए वर्णन किया है। हम दीवानों की क्या हस्ती हैं, आज यहाँ कल वहाँ चले, मस्ती का आलम साथ चला, हम धूल उड़ाते जहाँ चले। आए बनकर उल्लास अभी, आंसू बनकर बह चले अभी, सब कहते ही रह गए अरे तुम कैसे आए कहाँ चले। प्रस्तुत पंक्तियों में कवि कहते हैं कि अपनी मस्ती में रहने वाले लोगों की क्या हस्ती है और वे क्या अस्तित्व है। कभी यहाँ तो कभी वहाँ, एक जगह तो वे रुकने वाले हैं ही नहीं। आज यहाँ कल वहाँ चले, यानी जो मस्त मौला किस्म के व्यक्ति होते हैं वे कभी भी एक जगह नहीं ठहरते हैं। आज यहाँ तो कल वहाँ, और यह जो मस्ती का आलम है यह साथ चला। और कवि जहाँ भी गए वहाँ उन्होंने प्रसन्नता से मस्ती से सबको खुशियाँ ही खुशियाँ बांटी। कवि कहते हैं कि कवि रमता जोगी है, वह मन में उत्पन्न भावों की भांति कभी खुशी का संदेश तो कभी आंखों में बहते आंसू की तरह सब जगह फैल जाता है। कवि का कहना है कि वे इतनी जल्दी आते जाते रहते हैं कि लोगों को पता ही नहीं चलता कि वे कब आए और कब चले गए। किस ओर चले यह मत पूछो, चलना है बस इसलिए चले, जग से उसका कुछ लिए चले, जग को अपना कुछ दिए चले। दो बात कही दो बात सुनी, कुछ हंसे और फिर कुछ रोए, छक कर सुख दुख के घूंटों को हम एक भाव से पिए चले। प्रस्तुत पंक्तियों में कवि कहते हैं कि संसार जब कवि से जानना चाहता है कि अब वे किस ओर जा रहे हैं तो वे कहते हैं कि ये मत पूछो कि मैं कहाँ जा रहा हूँ, क्योंकि मेरी कोई निश्चित मंजिल नहीं है। मैं चलता हूँ क्योंकि यह मेरा स्वभाव है। वे कहते हैं कि वे संसार से कुछ ज्ञान लेकर और कुछ अपने पास से देकर जा रहे हैं। कवि का स्वभाव चलने का है, परंतु वे जहाँ रुकते हैं वहाँ लोगों से प्रेम भरी बातें करते हैं तथा उनकी बातों को भी सुनते हैं और उनसे अपना तथा उनका सुख दुख बांटते हैं तथा सुख दुख रूपी अमृत का घूंट पीकर वह फिर नए सफ़र के लिए चल देते हैं।
हम भिखमंगों की दुनिया में स्वच्छंद लुटाकर प्यार चले, हम एक निशानी सी उर पर ले असफलता का भार चले। अब अपना और पराया क्या, आबाद रहे रुकने वाले, हम स्वयं बंधे थे और स्वयं हम अपने बंधन तोड़ चले। प्रस्तुत पंक्तियों में कवि कहते हैं कि कवि के अनुसार यह संसार भिखारी है, इसके पास प्रेम नामक धन नहीं है, किंतु कवि पूरी आज़ादी से सब जगह प्रेम लुटाते चलते हैं, क्योंकि कवि सारे संसार को अपना मानते हैं, इसलिए वे बंधन मुक्त हैं। इतना प्रेम होते हुए भी एक सफल सांसारिक व्यक्ति न बन पाने का दर्द या निशानी उनके हृदय में भरी है। कवि के अनुसार संसार में कोई अपना और कोई पराया नहीं है। वे कहते हैं, वे स्वयं भी इन बंधनों में बंधे थे और अब वे इन बंधनों को तोड़कर आगे चलते जा रहे हैं। अर्थात इससे वे प्रसन्न रहना चाहते हैं और सदा चलते रहना चाहते हैं। धन्यवाद।